Abeer Ko Mila Uska Khoya Hua Pyaar, Trisha Bankar Aayi Abeer Ki Dulhan. Colors TV show Neerja के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि neerja और त्रिशा की दोस्ती हो चुकी है, लेकिन अभी तक neerja और त्रिशा को ये नहीं पता कि जिस आदमी से प्यार के बारे में वो बातें कर रहे हैं वो अबीर ही है। और अब अबीर के सामने भी हो चुकी है त्रिशा की एंट्री। त्रिशा एकदम ढोल नगाड़ों संग आती है अबीर के घर। त्रिशा की ऐसी एंट्री देखकर घर वाले भी शॉक्ड हो जाते हैं कि ये कौन आया है। अपने हाथों में वरमाला लेकर अबीर के पास आ जाती है त्रिशा, जिसके बाद अबीर त्रिशा से ये पूछने लगता है कि आखिरकार वो है कौन। सारे परिवार वाले भी ये जानने के लिए एक्साइटेड होते हैं कि कौन आया है अबीर के पास। जिसके बाद त्रिशा अबीर से ये कहने लगती है कि मुझे पहचानने के लिए मेरा घूंघट उठाओ। और जब अबीर त्रिशा का घूंघट उठाता है और अपने सामने त्रिशा को जिंदा देखता है तो बुरी तरह शॉक्ड हो जाता है अबीर। जिसके बाद त्रिशा अबीर से ये कहने लगती है कि क्यों ना उस रात जो हमने अधूरा छोड़ा था वो हम आज पूरा कर ले। अबीर से शादी करने आ चुकी है त्रिशा वापस। तो क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।